T twenty world cup दो हज़ार बाईस, अब पाकिस्तानी अवाम कर रही है टीम इंडिया की जीत की दुआ। दो हार के बाद पाकिस्तान को सेमीफाइनल में जगह बनाने के लिए अब टीम इंडिया पर निर्भर होना पड़ रहा है। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के लिए मौजूदा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसी बुरे सपने से कम नहीं रहा है। पहले दो मैचों में ही पाकिस्तान को इतने बड़े झटके लग चुके हैं कि शायद इस टीम के खिलाड़ी बचे हुए वर्ल्ड कप मुकाबले खेलने से भी बच रहे हैं। जी हां, अब पाकिस्तान को अगर सेमीफाइनल खेलना है तो उनकी नजरें टीम इंडिया पर होगी। वहीं ये दुआ भी करेंगे कि भारतीय टीम अपने सभी मैच जीत जाए ताकि पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल में जा पहुंचे।
पाकिस्तान भारत पर निर्भर इस वजह से है क्योंकि टीम इंडिया को अगले तीन में से दो मैच साउथ अफ्रीका और जिम्बाब्वे के खिलाफ ही खेलने हैं। अगर टीम इंडिया इन दोनों ही मैचों में जीत दर्ज करती है तो न सिर्फ भारत सेमीफाइनल में प्रवेश करेगा बल्कि पाकिस्तान की राह भी बिल्कुल आसान हो जाएगी। हालांकि इसके लिए पाकिस्तान को सबसे पहले अपने बचे तीनों मैच जीतने होंगे। बता दें कि पाकिस्तान को इन तीनों मैचों में से एक मैच साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी खेलना है। बात साउथ अफ्रीका के शेड्यूल की करें तो इस टीम को भारत पाकिस्तान के अलावा नीदरलैंड के खिलाफ तीसरा मैच खेलना है। अगर साउथ अफ्रीका की टीम दो मैच जीत लेती है तो वह सेमीफाइनल में प्रवेश कर सकती है। वहीं बात जिम्बाब्वे की करें तो उन्हें भारत के अलावा अन्य दो मैच बांग्लादेश और नीदरलैंड के खिलाफ खेलने हैं। जिम्बाब्वे की कमजोर टीम अगर बांग्लादेश को हरा देती है तो इस वजह से भी पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल से बाहर हो जाएगी। पाकिस्तान को अगर अगले तीन मैच जीतने हैं तो उन्हें अपने शर्मनाक रिकॉर्ड को सुधारने की जरूरत है। दरअसल टी ट्वेंटी क्रिकेट में पाकिस्तान का ऑस्ट्रेलिया में रिकॉर्ड बेहद खराब रहा है। ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान ने कुल छह टी ट्वेंटी खेले हैं जिसमें पांच में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। वहीं एक मैच का नतीजा नहीं निकल पाया है। ऐसे में पाकिस्तान को तीनों मैच जीतने के साथ साथ लक की भी दरकार है। आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तान टीम सेमीफाइनल में पहुंच पाएगी? कमेंट कर जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें आप तक पहुंचती रहें।